नमस्कार सौभाग्यम के हमारे स्पेशल एपिसोड में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके साथ मैं हूँ सौनाली शर्मा दर्शको सौभाग्यम के हमारे स्पेशल एपिसोड में हमारे साथ एक स्पेशल मेहमान स्टूडियो में मौजूद है हमारे साथ कारेक्टर में मौझूद है आचारे सुमन कोहली जी सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं आचारे जी बहुत-बहुत स्वागत आपका कारेक्टर में आने के लिए तो दर्शकर जैसे कि आप जानते हैं केवल उसमें ये पांच तत्व ही महत्वपूर्ण होते हैं या विशेशगय होने के नाते आप हमें जानकारी देंगी कि इसके अलावा भी हमें और चीजों का भी ध्यान रखना चाहिए और खास तोर पर जब हम आचारेजी घर बनाते हैं तो वहाँ पर मकान बनाते समय हमें किन किन चीजों का weasthu के हिसाब से अनुकूल हो सवनाली ये बहुत जरूरी है कि घर बनाते हुए हमें किन किन चीजों का ध्यान है जाय से मैंने अपने लास्ट एपिसोड में बताया था कि पंच तत्वों कह क्या distribution है कितने वो महतरपूर्न है इसके बाद हम दिशाओं के बारे में भी बात करेंगे पर दिशाओं से पहले मैं बात करूंगी भूमी के बारे में क्योंकि वास्तु शास्त्र जैसे कि इसमें यह हम सारे ग्रंथों में शास्त्रों में देखेंगे कि हमारे शास्त्र में सबसे पहला अध्याय है भूमी का चियन और हम जो हैं पहले अध्याय को छोड़ कर बाकी सारे अध्याय पर ध्यान देते हैं कि भूमी उसकी दिशा कौन सी होनी चाहिए, घर का फेसिंग कैसा होना चाहिए, कौन सी दिशा जो है उपर होनी चाहिए, कौन सी दिशा नीचे होनी चाह पर यहां पर हमने सिरफ भूमी को छोड़के कि पहला अगर भूमी है तो हमें सबसे पहले ध्यान देना चाहिए कि हमारे घर जो है वो भूमी के उपर है जैसे हमने मैंने अभी प्रित्वी तत्व की भी बात की थी कि वो सबसे मेजर जो है अगर जैसे कि हमारे घर में अगर अच्छी जमीन अच्छी है तो उसकी उपर जब हम स्ट्रक्चर बनाते हैं जब हम पूरा घर सही से बनाते हैं तो वहाँ पर रहने वाले लोग जो हैं उनको सुख सम्रिदी, प्रोस्पेरिटी, सब कुछ अच्छे से जो है उन्हें मिलता है जैसे मैंने अपने इस से एक दो पहले एपिसोड में बताया था कि अगर हमने दो एक जैसे घर बनाए हैं वास्तू के लिए वास्तू के हिसाब से दोनों एकी जैसे घर बनाए हैं एक हल्डी भूमी पर है और एक शिंचान गाट पर है तो यहाँ पर क्या उन दोनों की एनर्जी सेम होगी नहीं क्योंकि यहाँ पर फिर इसका मतलब है कि वास्तू से पहले तो भूमी काम करती है क्योंकि एक healthy भूमी पर है जो शिम्शान घट पर है वहाँ पर जो भूमी अच्छी नहीं है उसकी energies अच्छी नहीं है तो इसलिए वहाँ जितना भी अच्छा हम वास्तु कर लें पर वहाँ पर रहने वाले लोगों को कभी भी सुख, समरिदी, मन का चैन या बिजनस में या घर के relation में किसी भी चीज में उनको वो सब नहीं मिलेगा जो की healthy भूमी है जहां पर उनको ये सब चीज़ें मिलेंगी यहां मैं बात करना चाओंगी कि जैसे पहले जमाने में किसी को घर बनाना होता था उस समय बहुत ज़्यादा जमीन होती थी जो की आज कल available नहीं है वहां पर वो क्या करते थे गाए और बच्छडे को छोड़ देते थे गाए और बच्छडा जहां पर जाकर बैठते थे वो वहां पर उस भूमी को उचित भूमी मानते थे क्यों क्योंकि गाए जो है वो बहुत ही positive है sensitive है वो उस जगा को पता कर लेती है sense कर लेती है कि यहाँ पर positivity है वो वहीं पर ही बैठती है पर आजकल ना तो गाए possible है और ना ही इतनी बड़ी जमीन possible है क्योंकि आजकल जैसे घर है इस हिसाब से हो गए है कि flat system में जैसे है तो उसके लिए फिर काफी सारे instrument आ गए है जैसे कि लेकर इंटीना है UTS scanner है इन सबसे हम यह चीज़ देख सकते हैं पर गाए से जैसे कि हम देखते थे इसका मतलब यही था कि उसकी sensitivity के लिए वो भी उस समय इस चीज़ को उपयोग में लाते थे बिल्कुल आचारे चीज़ तो यहां पर आपने गाए का जिक्र किया है जानना चाहते हैं क्या गाए से जुड़ी और भी ऐसी कोई एहम चीज़ है जो आप हमारे दर्शकों को बताएंगे कि आखिर गाए इती sensitive क्यों मानी जाती है भूमी को लेकर हमारे हिंदू धर्म में गाए को बहुत अच्छा मानते हैं क्यों क्यूंकि इस में 33 कोटी के देवता है यहां में 33 कोटी में करोड नहीं लूगी यहां में कोटी में इस परकार की उसके अंदर 33 के देवता तो हम जादा तर जैसे जोतिश लोग हैं किसी का कुछ भी जब रेमेडी करते हैं तो ये भी बोल देते हैं कि आप गाय को खाना खिलाएं इसका मतलब है कि जब आप उसको पहली रोटी जैसे कि अगर आप गाय को देते हैं तो उससे क्या होता है आपके कश्टों का निवारन होता है उससे हमें 33 तरह के जो देवी देवता है उनकी हमें blessings मिलती है गाय का गोबर है जैसे गोमुतर है दूद है ये सारी चीज़े हमारे लिए बहुत ही positive है गाय का दूद तो सभी यूज़ करते हैं जैसे गोबर और जो गोमुतर है ये भी इतनी positivity बढ़ाता है इसके बारे में आप मैं आपको आगे बताओंगी तो आपने आपर गाय का जिक्र किया और तमाम जानकारी आपने गाय के संबन में दी और भी आपसे आगे जाना चाहते हैं यहां पर मैं एक छोटी सी कहानी से आपको बताना चाहूंगी कि मुहम्मद पैगंबर से जब लोगों ने पूछा कि हमें अल्ला की अबादत के लिए कोई जगा जो है उनका चेहन करना है तो आप बताएं तो उन्हों उन्हों ने अपने उन्ट को छोड़ दिया वह रेगिस्तान में चलता रहा जहां जाकर उन्ट बैठ गया तो वहां पर ही उन्होंने वह इबादत की जगा बनाई इसका मतलब है कि उन्हों ने भी उस समय इसको देखने के लिए उन्ट का सारा लिया अब यहां पर मैं बात कर जाओंगी कि जैसे जर्मनी में अगर किसी को घर का चैन करना होता था जैसा है तो वह बिल्ली को जैसे छोड़ देते थे तो बिल्ली जहां पर बैठती थी उन्हें समझ आ जाता था कि यहां पर घर नहीं बनाना क्यों क्योंकि जहां पर भी बिल्लियां बैठती हैं यह बि किसी तरह जो बिली होती है तो वो एक negative zone में जहां बहुत radiation होती है वहां बहुत comfortable feel करती है तो वहां पर घर नहीं बनाते थे हम आज कल में भी यह कह सकते हैं कि जैस हम देखते हैं बहुत लोग कहते हैı कि बिली ने रास्ता काट लिया अच्छा नहीं है या अप्शगुन है क्योंकि बिल्ली एक अपनी फ्रिक्वेंसी पे जहां उसको नेक्टिव डेडेशन मिलती है वो सिरफ उसी पर ही चलती है तो अगर हम देखते हैं कई बार कि किसी के घर में बिल्ली ने बच्चे दिये या बिल्ली को होता है कि उसको साथ घर अपने बच्चों को लेकर जाती है तो वो साथ घर वैसे देखती है जहां उसको वो रेडेशन मिलती है जहां उसको फील होता है कि बिल्ली को और उसके बच्चों को वो कमफर्टेबल जो है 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 सारे जो भी एनीमल ये भी उस समय भूमी को जेंसकर लेते ते जिसके लिए आज कल हम यूटीस कैनल वगयरा का यूज करते हैं बिलकुल तो कहीना कहीं एक नाच्रल तरीका है भूमी की जो दूरिवी की जो वाइब्रेशन से उनका पता लगाने कंदा की तो बढ़ते हैं होती है माम हम यह बात बिल्कुल ठीक है क्योंकि मिटी भी एक ही तरह की नहीं होती है मिटी की भी जैसे की चार टाइप्स होती है क्या क्या होंगी जैसे कि एक ब्रहमनी मिटी होती है जो पीले रंकी होती है वो ब्रहमन लोग जैसे कि जो लोग जाती से ब्रहमन है या फिर कर करम से कैसे ब्रामन होगे जैसे कि अब शपोस मैं अभी जो ये आपको जोतिश का या वास्तु के बारे में कुछ बता रही हूं तो इसका मतलब है कि कोई साबी नौलेज देना या कोई सी भी टीचिंग है या कोई वैसे कंसल्टैंसी है तो यह भी ब्राहमन में ही आ ने की रहता है तो उन सबके लिए जो ए ब्रामनी जो है निness मिट्टी है जो पीछले ररंकि रहता है इसके बार मैं बात करूंगी कि इसको इसे की कि कशतरी लोगों के लिए करते हैं जिसकी कि लग को आरम करते हैं à ौR पुलिस में काम करते हैं आई पीएस हैं तो इन सब के लिए लाल मिटी होना जरूरी है कि ये जिस जगा में घर बनाए अगर वहां की मिटी थोड़ा रेडिश कलर में होती है तो वो उनके लिए ज्यादा अच्छी माने जाती है इसके बाद एक हरा पीला रंग की मिटी होती ह जो वैशियों के लिए वैशियों मीज बिजनसमेन जो लोग वेवसाय करते हैं उनके लिए ये मिटी मानी जाती है बिजनसमेन के लिए ताकि उनको जो बिजनस में उनको वैसी वाली प्रवरिती आती है ताकि वो सामने से धोखा ना खा पाएं उनको अच्छा बिजनस में growth हो और last है जो काली मिटी ये ज़ादा तर yeter शुद्र लोगों के लिए होती है शुद्र मीमस में यह ने काओंगी जो लोग लेबर का काम करते हैं उनके लिए यह मिटी जो है वह बहुत अच्छी मानी जाती है और जैसे मैंने अभी चातरा की मिट्टी के बारे मैं बताया ऐसे ही मैं बताऊंगी कि मिट्टी में अगर कोई भी हड़ी है कंकाल है बाल है या कोई ऐसी चीज है जिसे देखकर हमें अच्छी फिलिंग नहीं आ रही हम नेगटिव फिलिंग आती है हमें देखकर तो इसको हम बोलते हैं कि शल्य द करना पड़ेगा उसकी रेमेटी करनी पड़ेगी इसके बाद हम उस पर जो है घर को बनाएंगे तो अच्छा जो है इफेक्ट आएगा उससे दर्शुकों को एक जानकारी दे लगातार हमारे टेलफोन नंबर्स और सुमंजी की इमेल आईडी भी लगातार टेलविशन स्क्र ऑल्रेल को सुमंजी की वास्तु क्लासस भी है अगर याप चाहें तो उनको भी अटेंड कर सकते है उसके लिए सिधा आप सुमंजी से दिये गए नमब़ पर संपर सकते हैं और यखीन मानई की 쁜ास्ट आपकि आपको जीवन में निश्यत ठोर पर एक परिवरतन आपको न जैसे कि मैंने अभी ब्राह्मन के लिए बताया है कि पीली मिटी उनके लिए अच्छी है अब यहां पर यह कहेंगे कि अगर उस मिटी में कोई दोश है तो वहां पर अगर कशत्रिय रह रहे हैं तो उनको वो दोश जादा नहीं होगा क्योंकि वहां पर अगर ब्राह्मन तो कहीं ना कहीं अपनी मिटी के हिसाब से ही अपने मकान को बनाने के लिए जगाता है जो कि आजकल पॉसिबल नहीं है क्योंकि आजकल सभी जगा में फ्लो सिस्टम है फ्लैट सिस्टम है तो फिर इसके बाद हम स्कैनल का ही यूज करते हैं तो बढ़ते हैं आगे आचारे जी यहां पर आप से यह समझना चाहेंगे आपने बताया हमारे दर्शकों को किस तरह से ह बिट्टी के हिसाब से रहना चाहिए जैसे वहां रहना किसी व्यक्ति के लिए बेहत लाबदायक साबित हो हां जैसे मैंने अभी फोर केटेगरीज बताई हैं ब्राहमन, क्षत्रिय, वैश्य और शुद्र ऐसे ही इन सबकी भी एक-एक डिरेक्शन जो है वो मान्य मानी हैं इससलों के मैं सबी टीचिंग गता है किसी थ ZA कम देना किसी विए तरह क तो इन सब को हम ब्रामन ही मानेंगे क्योंकि हो ब्रफेश्ण ब्रामन है तो इन सबकी अगर नौथ फेसिंग जो हैं ढ़र होंगी वो जादा अच्छे होंगे ठीक सी तरह second है जैसे कि क्षत्रिये इनके लिए मैंने अभी बताया था कि क्षत्रिये लोग जो है इनमें हम बोलेंगे कि इनके लिए East facing घर अच्छे होंगे क्षत्रिये में जा तो वो जनम से क्षत्रिये हैं और जा वो जैसे IAS, IPS और इसके बाद पुलिस में हैं जैसे कि आर्मी में हैं तो इन सब को भी हम क्षत्रिये ही मानेंगे तो इन सब के लिए अगर East facing घर होगा तो वो जादा उनको सूट करेगा इसके बाद वैश्य लोग हैं जिनको हम बोलते हैं बिजनस में जो बिजनस में जितने भी हैं चाहे वो छोटे बिजनस में हैं चाहे वो शॉप्स वाले हैं चाहे फेक्टरीज हैं बड़े बिजनस म हैं तो इनके लिए हम बोलेंगे कि South facing घर इनको सूट करते हैं और इसके बाद जैसे शुद्र हैं जिनका हमने बताया था कि labor class हो जाती है या जो लोग बहुत ही मेहनत से काम करते हैं उनका दिमाग से ज़्यादा उनको physical labor करनी पड़ती है तो इन लोगों के लिए West facing घर भी suit करते हैं तो इस तरह जैसे कि सभी के लिए एक अपनी अपनी जो है हमारे शास्तों के इसाब से हर एक के लिए जितने भी categories हैं सबको उन्होंने एक divide कर दिया कि इसके इसाब से इनको ये दिशा जो है वो suit करती है पर मैं फिर भी यहाँ पर यह कहना चाहूंगी कि सिरफ य ज़रूरी नहीं है कि जितने भी consultancy वाले हैं जितने भी teachers हैं उनको not facing ही suit करें क्योंकि हम जब देखते आए हैं कि उनके लिए अगर वो नाम राशी के हिसाब से या चंदर राशी के हिसाब से facing देखते हैं तो वो उससे भी जादा जो है effect करती है क्योंकि वास्तु ऐसे है क जैसे अगर कुछ भी नहीं मालूम है तो आप ये वाला कर सकते हैं और इसके आगे आगे accuracy होती है कि वहाँ पे सिरफ हमने categories को लिया और अगर हम category से भी आगे जाएं तो हम उनकी नाम राशी और चंदर राशी के हिसाब से हमारे गरंथों में बहुत अच्छा इसका विवर correlate करके उसके लिए एक अच्छी direction जो है वो बता पाता है यहाँ पर वास्तु शास्त्री को बहुत ही अच्छा ग्यान होना चाहिए कि वो client के घर की जो है सही दिशा बता पाए जिससे कि उसका client का जीवन भी सही दिशा पे आ पाए जिससे कि उसको सुख समरिदी, prosperity हर एक च बजये वो उन चीज़ों का सुकh भोग पाए हैं कि आप प्लीज ये मैप देखके बता दीजी hegi की इसमें ये सब हमने वास्तू के भी साव से बना लिया है यह यह वास्तू के सावसे यह वला हम घर लें यह नहीं लें यहां मैं यह कहना जरूर्वि समझ moim minhasya कि सिरफ एक अच्छे वास्तू शास्त्री को मैप देखके किसी को आगे के लिए क्योंकि घर जिन्दगी में एक बार बनता है और उसमें जो है बहुत अच्छे से हर एक चीज होनी चाहिए बंदा सोचता है कि घर जो है अपनी सुक्स विदाओं के लिए बनाया गया है तो सिरफ एक मैप से ही वो घर को नहीं देखके बताए कि ये खीक है या नहीं कि अगर मैप में 39 उसका खाली है साौथीष में किचन है स्पोज यहां साौथ वेस्ट उसका हैवी है ब्रमसान खाली है तो आप यहां पर सिरफ इतनी बात से ही यह नहीं कह पाएंगे कि यहां पर आप घर बना सकते हैं या बिलकुल ठीक है यहां पर उस जगह की surroundings जो उसके वातावर्न है जो उसके आसपास का वातावर्न है यह देखना बहुत ज़रूरी है जैसे कि suppose हम देखते हैं किसी ने घर तो वास्तु के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा बनाया पर जब हम उसके घर के बाहर देखते हैं कि North East में उसके बहुत उंची बिल्डिंग है यहां वहां पर एक गंदा नाला है यहां कुछ ऐसी abstraction है तो इसका मतलब उसको वहां से North East की energy नहीं आएगी और यहां हम यहां पर देखते हैं किसी के South East में जो है पीछे एक नदी बह रही है जैसे हमने अपनी case study में एक देखा कि उनके घर का वास्त आप से मिलनी चाहिए हमने जब उनके terrace में जाके देखा तो South East में एक नदी बह रही है तो यहां पर क्या हुआ कि surroundings जो South East जो है अगनी कोन है वहां पर एक पानी का होना उसी से ही घर के वास्तु में effect आता है इसलिए हमें यह चीज़ें देखनी बहुत ज़रूरी है कि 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 किसी के घर में घर का map बनाने के लिए या किसी को आप घर recommend करें कि यह जगा आपके लिए ठीक है पहले आप वहां देखें कि उनका North East भी खाली है उनके South East में कहीं पानी की जगा तो नहीं उनके Southwest कहीं नीचा तो नहीं वहां कुछ गड़ा या कुछ ऐसी चीज तो नहीं उ चीजें भी सारी जो है उसके लिए उतनी ज़रूरी हैं जितना कि उसके घर का वास्तु ज़रूरी है तो यहां पर मैं यह बात कहना चाओंगी कि घर के लिए जैसे हमने five element बताएं हमने घर की मिटी के बारे में बताया कि मिटी कैसे होनी चाहिए healthy होनी चाहिए और मिटी को हम scanner से भी आगे चेक करके बता सकते हैं कि इसमें कैसे इसको अच्छा कर सकते हैं अगर नहीं है तो उसका treatment किसे उसको कैसे ठीक किया जा सकता है उसके घर की surroundings जो उसके आसपास का वातावर्न है कैसे कैसे कहां पर क्या है वो देखना भी उतना ही ज़रूरी है यहाँ पर जैसे मैंने उनकी surroundings के बारे में भी बात किया कि कैसे होनी चाहिए अब यहाँ एक और बात इसी में मैं एट करना चाहूंगी कि जैसे किसी के घर का वास्तु बहुत अच्छा है उनका north east खुला हुआ है यहाँ उन्होंने वहाँ पर पार्क है बहुत अच्छा खुला स्थान बनाया हुआ है पर वो जो उनके right hand side में साथ वालों का वो north west है और वहाँ पर उनका एक toilet है तो यहाँ पर क्या जो उसे toilet की भी एक अपनी energy है तो वो toilet के इनके बीच में एक दिवार है जबकि energy कोई दिवार नहीं मानती है तो यहाँ पर क्या होगा कि वो दिवार भी वो जो उनका toilet का effect उनका north east में भी आएगा जैसे कि हम यहाँ पर यह भी कह सकते हैं कि हम हमारा room जो है south west में है बहुत अच्छा है सब कुछ ठीक है पर जहां हम से रख रहे हैं उसके बिलकुल साथ पीछे जो हमारे neighbor है उनकी वहाँ पर toilet है तो वहाँ पर सोने वाला कभी भी ठीक से सो नहीं पाएगा उसको जो है financially भी और बाकी चीजों में भी उसको effect आएगा क्यों क्योंकि उसके बिलकुल दिवार के पीछे में toilet है तो इसलिए कभी भी सिरफ एक घर का वास्तू के साथ साथ के वास्तू का भी ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है बिलकुल आचारे सुमन जी आप हमारे कारिक्रम में आई और आपने बास्तू को लेकर और भी ज़्यादा जानकारी लगाता है आप एपिसोड दर एपिसोड आप और भी एहम जानकारी हमें बास्तू से संबंदित हमें और हमारे दर्शकों को दे रही हैं कारिकरम में आई आपका बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सुनाली थैंक यू फुदा शुक उमीद करते हैं ये भी एपिसोड आपको बेहत पसंद आया होगा अगली बार फेर एक अलग विश्य के साथ आप सभी के सामने हाजर होंगे तब तक के लिए इजासत दीजे न स्कार